हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पेपर आया है फिजिकल एजुकेशन। यानी देखा जाए तो शारीरिक शिक्षा का जो हमारे समक्ष यहाँ पर question paper आया है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और ये एग्जाम में आने के चांसेस रहेंगे, तो इसको अच्छे से आपको क्वेश्चन आंसर को करना है। और ये सारे क्वेश्चन जो होंगे काफ़ी महत्व रखेंगे, हर एक क्वेश्चन को समझना है और एग्जाम की तैयारी करना है। इसमें जो है हम क्वेश्चनों को एनालाइज करेंगे, समझेंगे और विचार करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात रहेगी कि ये आपको हिंदी इंग्लिश दोनों बच्चों के लिए रहेगा, चाहे वो हिंदी माध्यम के हो चाहे इंग्लिश माध्यम के हो, दोनों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। देखा जाए तो ये शब्दों का यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण महत्व रहेगा, तो इसीलिए Tripan centre जो है आपके समक्ष शब्दों को ही प्रेजेंट करेगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या आया है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन जो आया है कहता है ताकत के लिए शारीरिक कारक बताइए। ताकत के लिए शारीरिक कारक कौन से हो सकते हैं? क्वेश्चन यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ताकत के लिए शारीरिक कारक, तो देखा जाए ताकत शरीर की प्रतिरोध के खिलाफ काम करने की क्षमता होती है। ताकत जो होती है शरीर के प्रतिरोध के खिलाफ काम करने की एक क्षमता होती है और इसके विभिन्न उप, उप, उप प्रकार भी हो सकते हैं, जैसे ताकत, विस्फोटक ताकत, ताकत सहन शक्ति आदि। देखा जाए तो कोई भी अगर आप कार्य करते हो तो आप अपनी ताकत, जितने भी शरीर में ताकत होती है उतनी लगाते हो, और आपके शरीर के जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो सहनशीलता को, विस्फोटक ताकत को और अधिकतम ताकत को दर्शाता है। कि कोई भी अगर कार्य करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है इंड्रेंस, यानी सहनशीलता। अगर सहनशीलता नहीं होगी तो वो कार्य को आप भली भांति करने में सक्षम नहीं हो पाओगे। तो ये बात तो समझते हो ना आप भी, कोई व्यक्ति तभी तक कार्य कर सकता है जब जितना वो सह सकता है। तो यही बात यहाँ बताने की कोशिश किया जा रहा है कि ताकत के लिए शरीर कारक कौन कौन से हो सकती हैं। तो ताकत के लिए शरीर कारक जो है अधिकतम ताकत, विस्फोटक ताकत और सहन शक्ति आदि। प्रत्येक में अलग अलग प्रकार के व्यायाम भी हो सकती है, तीव्रता और अवधि भी होती है। देखिए सभी तरह के जो एक्सरसाइज अगर आप करते हो, हर तरह की क्षमता आपका विकास होता है। कोई व्यक्ति जो होते हैं अपने मसल्स पावर को बढ़ा रहे होते हैं, कोई अपनी स्टेमिना को बढ़ा रहा होता है। देखते हो बच्चे सुबह सुबह जो दौड़ने जाते हैं तो अपने दौड़ की स्टेमिना को बढ़ा रहे होते हैं, कोई अपना बॉडी मसल्स को बढ़ा रहे होते हैं। तो यही बात है कि प्रत्येक में अलग अलग प्रकार के व्यायाम, तीव्रता और अवधि होती है, इसलिए शरीर कारक विभिन्न होते हैं, क्योंकि सबके अपने अपने शरीर होते हैं, उनके अपने अपने कारक होते हैं और सबके शारीरिक कारक जो होंगे भिन्न भिन्न होंगे।
और अलग अलग खेलों के लिए अलग अलग मात्रा में ताकत की आवश्यकता होती है। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि अगर जैसा जैसा आप खेलते हो वैसे ही आपको ताकत की आवश्यकता होती है। किसी में अधिक विस्फोटक ताकत की आवश्यकता होती है और किसी में जो है बहुत ही साधारण ताकत की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आपने देखा होगा मैच में जो बच्चे जो बच्चे मैच खेलते हैं और जो बॉलिंग करते हैं उनमें बहुत अधिक ताकत की आवश्यकता होती है, क्योंकि देखा जाए तो आप देखते हो कि जो फास्टर बॉलर होता है उससे मुश्किल से एक दो स्पेल करवाया जाता है स्टार्टिंग का, उसके बाद उनको ब्रेक दे दी जाती है और स्पिनर को ले लिया जाता है। स्पिनर में जो होती है उसमें ताकत की आवश्यकता अधिक नहीं होती है और थकावट नहीं होता है, लेकिन फास्ट बॉलर जो होता है उसमें ताकत की अधिक आवश्यकता हमें पड़ती है। तो देखा जाए तो अलग अलग खेलों के लिए अलग अलग मात्रा में ताकत की आवश्यकता होती है और उसके अनुसार धीमी गति वाले फाइबर और तेज ट्विच फाइबर के मिश्रण की आवश्यकता होती है कि हमारे शरीर में कितने जो है फाइबर हैं, यानी धीमी गति वाले फाइबर कितने हैं और तेज ट्विच फाइबर की मिश्रण कितनी आवश्यकता होती है। देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात आता है। आमतौर पर ताकत से संबंधित सभी खेलों में जहाँ अचानक ऊर्जा के विस्फोटक की आवश्यकता होती है, तेज चिकोटी फाइबर की उच्च प्रतिशत की आवश्यकता होती है। देखिए, कई खेल ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ही हमें पावर की ज़रूरत पड़ती है और इसे हम विस्फोटक शक्ति कहते हैं। कहते हैं ये विस्फोटक शक्ति का मतलब होता है कि अचानक हमें इतनी शक्तियों की आवश्यकता है। मान लीजिए हम दौड़ कर रहे हैं, कोई व्यक्ति जो होगा बहुत स्पीड से दौड़ेगा, यानी विस्फोटक शक्ति लगाया है, और कोई जो होगा धीमी गति से चलेगा, तो अगर आप देखिएगा तो जो पहले बहुत तेज़ी से गति से दौड़ा था वो कुछ दूर जाके थक जाएगा बहुत जल्दी, क्योंकि सहन शक्ति उसके पास इतनी नहीं होगी। लेकिन जो धीरे चल रहा है, स्टेमिना के साथ चल रहा है, वो उसको जीत लेगा। तो इसे विस्फोटक शक्ति कहते हैं, इसी को स्टेमिना कहते हैं, क्योंकि अगर आप स्टेमिना के साथ जा रहे हो तो आप ज़रूर जीत जाओगे, लेकिन अगर आप विस्फोटक शक्ति लगाते हो तो विस्फोटक शक्ति कुछ ही समय तक होती है। आपने मैच में भी देखते हो खिलाड़ी आता है और जब लास्ट ओवर बचता है तो फटाफट छक्का चौका मारने की कोशिश करता है, हर बॉल पे अपनी विस्फोटक शक्ति लगाता है। लेकिन देखिए, देखते हो लास्ट में कितने अधिक विकेट भी गिरने लग जाते हैं, क्योंकि विस्फोटक शक्ति में जो है बंदा बहुत जल्दी थक जाता है और गलती करने के चांसेस भी बढ़ जाता है। तो यही बात यहाँ पर बात आता है। अगर इसके लिए हमें साधारण रूप में चाहिए तो तेज चिकोटी फाइबर की उच्च प्रतिशत की आवश्यकता होती है, जिसमें हमें जो है अचानक ऊर्जा की विस्फोटक की आवश्यकता पड़ जाती है। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर देखा जाए तो कहते हैं कि लक्ष्य निर्धारण पर संक्षिप्त टिप्पणी करें। लक्ष्य देखा जाए तो लक्ष्य एक ऐसी है जहाँ पर कोई भी अपने लक्ष्य रखे बिना आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि लक्ष्य ही हमें मंजिल को निर्धारित करती है। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको एक लक्ष्य रखना पड़ेगा और उस लक्ष्य के आगे आपको बढ़ना पड़ेगा।
तो यहाँ पर हमें लक्ष्य निर्धारित पर एक टिप्पणी करनी है, उसको समझाने की कोशिश करना है। देखा जाए तो लक्ष्य निर्धारण एक मानसिक प्रशिक्षण तकनीक है, इसमें हम अपनी मानसिक प्रशिक्षण के अंतर्गत हम हम अपना जो है गोल सेटअप कर लेते हैं। यानी लक्ष्य जो है निर्धारित एक मानसिक प्रशिक्षण तकनीक है, जिसका उपयोग किसी निर्दिष्ट समय के भीतर, यानी कुछ निश्चित समय के भीतर किसी कार्य पर दक्षता के विशिष्ट मानक प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति की प्रतिबद्धता को बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। देखिए, साफ शब्दों में इस बात को हम ऐसे समझ सकते हैं कि लक्ष्य वो होता है जो एक मानसिक प्रशिक्षण तकनीक होती है, जिसमें हम एक पार्टिकुलर समय में, यानी एक निश्चित समय में उस लक्ष्य तक पहुँचने की कोशिश करते हैं और वो लक्ष्य हर एक व्यक्ति का होता है। जैसे मान लीजिए आपके समक्ष कुछ समय है, उस समय के अंतराल में आपने जो है अपने फिजिकल एजुकेशन के पेपर को क्लियर करना है और ये क्लियर तब हो जाए हो पाएगी जब आपने अपना लक्ष्य रखा होगा और इसके लिए जो है पुराने समय से यानी साल भर आपने मेहनत किया होगा, तो वो लक्ष्य आपको बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाएगी। लेकिन जिन बच्चों ने अभी तक क्वेश्चन उठा के देखा भी नहीं है, कहते हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ कि उनको जो है सफलता प्राप्त आसानी से हो जाए, लेकिन वो तब होगा जब वो सोचेंगे विचारेंगे। तो यही बात यह दर्शाने की कोशिश कर रहा है कि मानव प्राप्त करने के लिए यानी उस दक्षता हासिल करने के लिए किसी व्यक्ति की प्रतिबद्धता को बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। यानी आपके अंदर प्रतिबद्धता यानी आपको रूल रेगुलेशन को मानना पड़ेगा। अगर आपने लक्ष्य रखा है नब्बे प्रतिशत का, तो आपको उसी प्रकार जो है अपनी प्रतिबद्धता को बढ़ाना है, यानी आपको उस पर खड़े उतरना है और उसको वहाँ पर जो है जाके हासिल भी करना है। अब सबसे पहले बात है कि लक्ष्य को हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं। तो देखा जाए लक्ष्य यह प्रदर्शन दक्षता के स्तर को स्थापित करने की प्रक्रिया है। लक्ष्य क्या है? कि यह प्रदर्शन की दक्षता को, यानी आपके अंदर की कैपेबिलिटी को, आपके अंदर की योग्यता को, दक्षता को, स्तर को स्थापित करने की एक प्रक्रिया है, जिसे एक निर्धारित समय अवधि के भीतर उसे हासिल किया जाना चाहिए। यानी एक समय काल होती है, उसी समय में जो है उस लक्ष्य को आपको जो है उसको अचीव करना है, उसको प्राप्त करना है। उसे लक्ष्य निर्धारण के रूप में जाना जाता है, उसे ही हम लक्ष्य कहते हैं कि एक पार्टिकुलर समय में उस निर्धारित किए हुए लक्ष्य तक आपको पहुंचना है और उसको हासिल करना है, उसे ही हम लक्ष्य कहते हैं। देखा जाए तो इसने कर्मचारी में व्यायाम कार्यक्रमों, प्रतिस्पर्शी खेल और औद्योगिक संगठनों सहित कई संदर्भों में प्रदर्शन और उत्पादकता को बढ़ाने में प्रभावशाली साबित भी किया है। यानी देखा जाए तो ये हर क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण अपना योगदान दिया है, चाहे वो प्रदर्शन में हो या उत्पादकता को बढ़ाने में हो। कहते हैं जिस व्यक्ति ने अपने लक्ष्य रखा है वो हर जगह जो है कामयाब हुआ है। यह किसी व्यक्ति की आत्म प्रभाविकता को बढ़ाने और आंतरिक मूल्य के साथ कार्य को स्थापित करने के लिए एक आधार प्रदान करता है और एक आधार को सुनिश्चित करता है कि जब तक आपका लक्ष्य नहीं निर्धारित कीजिएगा, आप अपने लक्ष्य तक नहीं पहुँच पाइएगा। जो व्यक्ति पहले से अपना लक्ष्य निर्धारित कर लेते हैं, वो अपना जो है वास्तविक मूल्य समझ पाते हैं। तो यही बात है कि आंतरिक मूल्य के साथ कार्य को स्थापित करने के लिए ये जो है एक आधार प्रदान करता है। देखा जाए तो क्वेश्चन यहाँ साफ है कि उपयुक्त उदाहरण के साथ आइसोकाइनेटिक्स व्यायाम को समझाइए। क्वेश्चन समझ में बहुत ही आसान है। देखिए, आपको आइसोटोनिक्स काइनेटिक एक्सरसाइज को जो है समझाना है कि उपयुक्त उदाहरण के साथ आपने जो आइसोकेटेनिक व्यायाम के बारे में बताना है कि आखिर ये होता क्या है, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रहता है। ठीक है, तो ये इसके जितने भी हो, चाहे आइसो है, काइनेटिक्स हो, जो भी हो, सारे को आपको एनालाइज करना है, समझना है, और ये काफ़ी महत्व रखेगा। देखा जाए तो आइसो काइनेटिक्स व्यायाम को जो हम ये कह सकते हैं कि ये ये ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें मोमेंट को सीधी देखी जा सकती है, यानी मोमेंट जो होता है आप इसको सीधा देख सकती हैं, ये नहीं कि मोमेंट को आप नहीं देख सकते हैं। जो अगर आप मोमेंट करते हो देख सकते हो। इसी की तो एक खासियत है कि ये ऐसा व्यायाम है जिसमें मोमेंट को हम यानी गतिविधियों को हम सीधा देख सकते हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। दूसरा पॉइंट यही कहता है कि आइसोटोनिक जो व्यायाम में मांसपेशियां सुडौल होती है, यानी मांसपेशियों की टोन जो है काफ़ी मजबूत बनती है और मांसपेशियों की लंबाई बढ़ती है। अच्छा बताइए, आपके स्कूल में या आपके टीचर ने या आपके माता पिता क्या कहते हैं, अगर आपको लंबाई बढ़ाना है तो क्या कहते हैं? बच्चे सुबह सुबह दौड़ा करो, एक्सरसाइज किया करो, इससे मसल टोन बढ़ते हैं। और यहाँ पर आइसोकाइनेटिक्स व्यायाम जो होती है इसी तरह की व्यायाम है जिससे हम अपनी लंबाई को, अपनी मांसपेशियों को हम बढ़ा सकते हैं, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो आइसोटोनिक्स व्यायाम से मांसपेशियां सुडौल होती है, मांसपेशियां में कसक कसक आती है, ठीक है, और ये मांसपेशियों की लंबाई को भी बढ़ाती है। और देखा जाए तो जब खेल की बात आती है तो ये अभ्यास बहुत महत्वपूर्ण रखती हैं। जब खेल की बात आती है तो देखते हो जो बच्चे स्पोर्ट में होते हैं या जो खिलाड़ी स्पोर्ट में संबंधित होते हैं वो हर समय एक्सरसाइज करते रहते हैं, कुछ ना कुछ एक्सरसाइज चलता रहता है। इवन कि देखा जाए तो वार्म अप भी उनकी बहुत महत्वपूर्ण रहती है। इवन देखा जाए तो वो दौड़ भी लगाते हैं क्योंकि उनको जो है दौड़ लगानी होती है, इससे उनकी मसल टोन में काफ़ी वृद्धि होती है। तो ये आइसोकिनेटिक्स व्यायाम की सबसे महत्वपूर्ण बात है और यह विधि ताकत विकसित करने की सबसे अच्छी विधि मानी जाती है। इससे आप अपना स्ट्रेंथ बना बढ़ा सकते हो, आपके अपनी स्टेमिना बढ़ा सकती हो और अपनी ताकत को काफ़ी अच्छा विकास कर सकती हो, और ये एक्सरसाइज काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। अब इसका उदाहरण भी देखना हमारे लिए ज़रूरी रहेगा।
और देखा जाए तो आइसोटोनिक व्यायाम के उदाहरण में हम मौके पर जो हम दौड़ते हैं, कूदना होता है, वजन प्रशिक्षण अभ्यास जो है कैल कैलिस्थेनिक्स व्यायाम शामिल होते हैं। तो ये सारे व्यायामों को जो है यहाँ पर बहुत ही आसानी से कर सकते हो और इसको शामिल किया जाता है आइसोटोनिक्स व्यायाम में। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण व्यायाम है। इसको करने से हमारे मसल्स में काफ़ी सुडौल बनते हैं, मजबूत बनते हैं, हमारे मसल्स में लंबाई काफ़ी बढ़ती है, इसमें स्ट्रेंथ आती है, मजबूत होती है। और सबसे अच्छा जो है इसमें व्यायाम के रूप में देखा जाए उदाहरण के तौर पर तो दौड़ते हो, कूदते हो, वजन के प्रशिक्षण का अभ्यास करते हो, वजन उठाने वाले करते हो और बहुत से ऐसे एक्सरसाइज है जो इसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है। और ये question exam point of view से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको समझना है और अपने कॉपी पे लिखना भी है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहता। देखा जाए तो क्वेश्चन है यहाँ पर कि फिटनेस का निर्धारण करने वाले हृदय श्वसन कारकों पर एक बिंदु हमें लिखना है, यानी हमें बताना है कि फिटनेस का निर्धारण करने वाले हृदय श्वसन कारकों कौन कौन से हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बनता है कि फिटनेस को निर्धारित करने वाले हृदय श्वसन कौन कौन से कारक हैं। तो यहाँ पर देखा जाए तो हृदय प्रणाली को जो है तीन भागों में बांटा गया है जो काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है। सब प्रथम जो है हृदय है, दूसरा है रक्त वाहिकाएं और तीसरा जो है रक्त। तो ये तीनों जो है काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान देते हैं फिटनेस को निर्धारित करने वाले कारकों के रूप में। देखा जाए तो इसका प्रमुख कार्य ऑक्सीजन और पोषक तत्व पहुंचाना होता है। ये तो आपको पता ही होगा कि हृदय हो, रक्त वाहिकाएं हो या रक्त हो, इन सब का कार्य प्रणाली यही होता है कि शरीर में विभिन्न विभिन्न भागों तक ऑक्सीजन और पोषक तत्व को जो है पहुंचाना होता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये रहती है कि कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य अपचय अपशिष्ट पदार्थों को हटाना भी इसी मार्ग द्वारा संभव हो पाता है। इवन देखें तो हार्मोन और अन्य अणुओं का परिवहन करना, थर्मो रेगुलेशन का समर्थन करना और शरीर के तरल पदार्थों को संतुलित को नियंत्रित करना, अंत में जो है प्रतिरक्षा कार्य को विनियमित भी करती है। तो देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यह कार्य प्रणाली है कि ऑक्सीजन पोषक तत्व को पहुंचाना, कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं हमारे शरीर में उनको जो है निपटान करना और हार्मोन और अन्य अणुओं को परिवहन करना, ये इन्हीं तीनों का कार्य होता है, हृदय का, रक्त वाहिकाएं का और रक्त का। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आती है यहाँ पर। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है श्वसन तंत्र। देखिए श्वसन तंत्र का जो मुख्य पार्ट होते हैं, जो श्वसन तंत्र के महत्वपूर्ण भागों में जो नाक, नाक गुहा, ग्रासनी और स्वर तंत्र, श्वसन नली, ब्रकाई, ब्रोकाई ऑन द फेफड़े। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण अंग होते हैं श्वसन तंत्र के और इनका एक महत्वपूर्ण कार्य होता है। देखा जाए तो वायु मौखिक गुहा के माध्यम से ही श्वसन तंत्र में प्रवेश करते हैं, यानी जो है मौखिक गुहा के माध्यम से जो है श्वसन हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। और इसके प्रमुख कार्यों में फेफड़े तक हवा पहुंचाना और गैस ऑक्सीजन का आदान प्रदान करना शामिल होता है। और देखा जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो है शरीर से बाहर करना ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रक्रिया रहती है। हवा और रक्त के बीच और रक्त पीएच को जो है नियंत्रित करना भी इसी के अंतर्गत जो है सम्मिलित रहती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। श्वसन तंत्र जो है जिसमें नाक, नाक गुहा, ग्रासनी, स्वर तंत्र और श्वसन नली व काय और फेफड़े सम्मिलित होते हैं और इनका प्रमुख जो है माध्यम से जो है शरीर में जो है कार्बन डाइऑक्साइड का जो है बाहर निकालना और ऑक्सीजन को जो है अंदर करना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य प्रणाली रहता है। और इवन देखें तो रक्त के बीच और रक्त पीएच को भी नियंत्रित करना काफ़ी महत्वपूर्ण बात रहता है। यहाँ आपके स्क्रीन पे जो क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है कि 600 मीटर दौड़ और पैदल चलने की प्रक्रिया को स्कोरिंग को समझाना है कि 600 मीटर की दौड़ और जो हम वॉकिंग करके जो प्रक्रिया होती है और स्कोरिंग किस प्रकार होती है, तो इसको समझाना है। तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अलग लग रहा होगा, बहुत ही समझ से परे होगा, लेकिन कहते हैं एग्जामिनर ऐसे ही क्वेश्चन को महत्वता देता है जहाँ पर बच्चों की अपनी समझ लगानी होती है और अंडरस्टैंडिंग करनी होती है। तो क्वेश्चन में बहुत बड़ी बात नहीं है, इसमें आपसे सिंपल से पूछ लिया गया है कि 100 मीटर की दौड़ और वॉक की प्रक्रिया को और उसके स्कोरिंग को आपको समझाना है। तो सब प्रथम हम देखें तो प्रोसीजर, अगर 600 मीटर की दौड़ अगर आप करते हो तो उसकी क्या प्रोसीजर होता है, क्या कार्य प्रणाली होती है। सबसे पहली बात तो यही आता है कि प्रतिभागियों को 600 मीटर की दौड़ का निर्देश दिया जाता है। सबसे पहले तो यही बात होती है कि सौ छः सौ किलोमीटर की दौड़ को निर्देश दिया जाता है सबसे तेज़ संभव गति से, यानी जितना हो सके आपने जो यहाँ पर गति का उपयोग करना है और अपने जो है डेस्टिनेशंस पे पहुँचना है जहाँ पर आपको पहुँचने की जो है लक्ष्य निर्धारित की गई है, जो काफ़ी महत्व रखता है। यहाँ पर देखा जाए तो प्रतिभागी संकेत पर शुरू करते ही तैयार शुरू कर देते हैं, यानी स्टार्टिंग पॉइंट से जैसे उनको संकेत मिलता है वो दौड़ना जो है शुरू कर देते हैं। तो ये प्रोसीजर के अंतर्गत आता है। और जैसे ही वो वे समाप्ति रेखा पार करते हैं प्रतिभागी को बीता हुआ समय घोषित कर दिया जाता है, यानी यहाँ विजेता जो है घोषित करने का प्रावधान है। जब आप समाप्ति रेखा पार करते हो तो उसी समय जो सबसे पहले रेखा पार करता है उसको जो है विजय घोषित कर दी जाती है।
इवन देखें तो पैदल चलने की अनुमति भी ऐसे ही होता है, लेकिन उसके उद्देश्य कम से कम समय में दूरी तय करना होता है। पैदल चलने का भी एक कंपटीशन होती है, लेकिन उसको कम से कम समय में जो है दूरी तय करने की यहाँ व्यवस्था किया जाता है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आ जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। उसके पश्चात अगर हम बात करें स्कोरिंग की, तो कहते हैं स्कोरिंग पूरा होने में लगने वाला समय होता है कि आपने कितना स्कोरिंग जो है हासिल किया है, यानी आपने दौड़ा है या चला है उसमें कितना मिनट और कितना सेकेंड लगा है, उसको हम स्कोरिंग कहते हैं। और ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है, जितना आपका स्कोरिंग होता है उतना आपके लिए बेहतर होता है और उतने ही जीतने की चांसेस जो होता है बढ़ जाती है। तो स्कोरिंग का भी अपना महत्वपूर्ण स्थान होता है और ये सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि ये मिनट और चंद सेकेंडों का जो है यहाँ पर फैसला होती है, जहाँ पर आपको जो है विजेता घोषित करने के लिए पर्याप्त होता है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, व्यक्तित्व के पांच मॉडल, यानी व्यक्तित्व के पांच सिद्धांत जो काफ़ी महत्वपूर्ण है फिजिकल एजुकेशन के अंतर्गत, और ये हर एक बच्चों के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। व्यक्तित्व के पांच मॉडल या कारक देखा जाए, अगर हम यहाँ एनालाइज करें व्यक्तित्व के पांच कारकों की, तो कहते हैं पांच बुनियादी व्यक्तित्व के लक्षण जो है उन्नीस सौ उनचास में डी डब्ल्यू फीके ने दिया था। तो ये काफ़ी महत्व रखता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पांच बुनियादी व्यक्तित्व के जो लक्षण है, देखिए इंसानों में पांच तरह के व्यक्तित्व पाए जाते हैं और ये व्यक्तित्व काफ़ी महत्व रखता है। उसी के अंतर्गत जो है हम व्यक्तियों को बांटते हैं कि किसका बिहेवियर किस जगह पर किस प्रकार रहेगा। आप देखते ही हो आए जीवन में हर तरह के व्यक्तियों की बिहेवियर होती है। तो यहाँ पर देखा जाए तो फिजिकल एजुकेशन के अंतर्गत इसको जो है व्यक्तित्व के पांच मॉडल यहाँ पर बनाए गए हैं और जिसको सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनचास में डी डब्ल्यू फीके ने बनाया था, जो काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है। इनके द्वारा विकसित एक, एक सिद्धांत है और देखा जाए ये सिद्धांत को आगे बहुत से विचारकों ने इसको आगे बढ़ाया था, जैसे कि नॉर्मन नॉर्मन जो उन्नीस सौ सड़सठ में और सुमित जो है सड़सठ के आगे उन्होंने बढ़ाया था और गोल्डबर्ग जो उन्नीस सौ इक्यासी में अपना विचारधारा इसके ऊपर रखा था और इस बात का समर्थन भी प्रकट किया था। और मैको और कोस्टा ने भी इस पे अपनी महत्वपूर्ण बात दिया था सतासी में, यानी उन्नीस सौ सतासी में ये काफ़ी महत्व रखा था, जो व्यक्तित्व के जो है पांच सिद्धांतों के अंतर्गत अपनी विचारधारा और शोध में इस बात को उन्होंने विस्तार पूर्वक समझाने की कोशिश किया था कि आखिर व्यक्तित्व व्यक्तियों के अंदर उसके व्यक्तित्व के क्या बिहेवियर हो सकते हैं।
लोगों के व्यवहार का विश्लेषण करने के तरीके के रूप में चरित्र लक्षणों के निर्धारित करने की कोशिश करने से पहले शोधकर्ताओं ने वर्षों बिताए थे और एक बिंदु पर गार्डन अल्पोर्ट ने 4000 से अधिक लक्षण पाए। देखा जाए तो व्यक्तियों में हर तरह के लक्षण पाए जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ा चौंकाने वाली बात ये थी कि यहाँ पर गार्डन अल्पोर्ट ने 4000 बिहेवियर जो है व्यक्तियों में देखने को मिला और ये बात सच्चाई है। देखा जाए तो सभी जो शोधकर्ताओं ने इस पर बहुत ही गहराई से सोचने की कोशिश किया और इन सभी के नतीजा का अंतर्गत जो है पाँच थ्योरी निकाली गई। लेकिन सबसे बड़ी बात तो थी गार्डन का, जिन्होंने 400 से अधिक लक्षण जो है किसी व्यक्ति के व्यवहार में पाया, जो बहुत काफ़ी हैरान कर देने वाले शोध थे। जब ये शोध आगे बढ़ी तो इसे घटाकर 16 कर दिया गया। देखिए कहाँ 4000 बिहेवियर थी और 4000 बिहेवियर में से सिर्फ 16 ही रह गई और इसे बहुत जटिल माना गया। 16 को भी हमने काफ़ी जटिल माना और यहीं से पाँच बड़े व्यक्तित्व लक्षण की शुरुआत हुई। देखा जाए तो ये 16 जो मेन बातें मनुष्य के व्यवहार से निकल के आई, उनमें से सिर्फ पाँच बिहेवियर को इन्होंने स्थान दिया और इसी को हम व्यक्तित्व के पाँच सिद्धांत के नाम से जानते हैं। देखा जाए तो इन व्यापक श्रेणियों पर वर्षों शोध हुए और विकास किया गया और जबकि प्रत्येक क्षेत्र में व्यापक अध्ययन किए गए तो शोधकर्ता ने हमेशा प्रत्येक विशेषताओं की परिभाषा पर सहमति नहीं होते थे। लेकिन जब इन्होंने पाँच सिद्धांत निकाले तो सभी शोधकर्ता जो थे इस बात से समर्थन प्रकट किए और इस बात को जो है थ्योरी बना दी गई। तो यहाँ पर जो पाँच बड़े सिद्धांत है, पाँच जो यहाँ बिग थ्योरी दी गई है पर्सनालिटी की, चलिए देखते हैं और विस्तार पूर्वक चर्चा भी हम करेंगे। देखा जाए तो यहाँ पर व्यक्तित्व के बिग पाँच लक्षण, यानी देखा जाए तो व्यक्तित्व के पाँच सिद्धांत, जिसको जो है यहाँ पर सभी शोधकर्ताओं ने महत्व रखा है। तो व्यक्तित्व के पाँच लक्षण जो है, पहला आता है खुलापन। देखिए खुलापन के अंतर्गत अगर हम कुछ महत्वपूर्ण बातों की तरफ अगर देखें तो इसमें कल्पनाशील होती है। कहते हैं जो व्यक्तित्व व्यक्ति खुलापन पे विश्वास रखते हैं उनके अंदर जो है कल्पनाशील होते हैं, यानी ये कल्पना करते रहते हैं। उसके पश्चात इनकी अगर हम विशेषताओं पर ध्यान दें तो इनमें उत्सुकता बनी रहती है, यानी इनमें उत्सुकता बनी रहती है। और इसके विपरीत देखा जाए तो सतर्क, ये हमेशा इस तरह के व्यक्ति जो होते हैं सतर्क रहते हैं और रूढ़िवादी विचारधारा के होते हैं। तो ये इनके अंदर के महत्वपूर्ण बात है। खुलापन जिन व्यक्तियों में होता है, यानी ये व्यक्तित्व के पहला लक्षण है जिसमें वो जो होते हैं कल्पनाशील होते हैं, उनमें काफ़ी उत्सुकता भरी होती है। और इवन उसके ऑपोजिट देखें तो वो हमेशा सतर्क रहेंगे हर बातों के लिए और उनके अंदर रूढ़िवादी विचारधारा होगी होगी। देखा जाए तो ये व्यक्ति जो होते हैं कला से बहुत प्रेम करते हैं और उनके अंदर भावना, साहस, सामान्य विचार, जिज्ञासा और विविध अनुभव के प्रशंसक होते हैं। यानी देखा जाए तो उनमें काफ़ी जिज्ञासा भरी होती है। खुलेपन जो व्यक्ति होते हैं उनमें काफ़ी जिज्ञासा भरी होती है किसी भी बात को जानने की। उनमें विविध प्रकार के अनुभव होते हैं और वो दूसरे के प्रशंसा भी करते हैं। ये काफ़ी कला प्रेमी होते हैं, उनकी भावना बहुत अच्छी रहती है। ये व्यक्ति थोड़ा साहस प्रकार के होते हैं और असामान्य विचारधारा रखते हैं। सामान्य विचारधारा होता है जो जनरली विचार है, लेकिन इनका विचार थोड़ा सा हटके होता है। तो यहाँ पर खुलापन जो है बहुत महत्वपूर्ण बातों को उजागर कर रहा है, जो व्यक्तित्व के पहली बिग पांच लक्षणों में से एक है। अब चलिए देखते हैं इसका दूसरा लक्षण क्या है। दूसरा हमारे समक्ष आता है कर्तव्य निष्ठा। देखिए, जैसे नाम से ही आप समझ सकते हो कि इस व्यक्तियों में कर्तव्यनिष्ठ होते हैं। इस प्रकार के व्यक्ति के बिहेवियर जो होता है, व्यक्तित्व जो होता है, कर्तव्यनिष्ठ होते हैं। देखा जाए तो इनके अंदर मैक्सिमम वही बात होती है, कुशल। ये हर कार्य करने में कुशल होते हैं, हर चीज़ों को जो है बहुत ही आसानी से करते हैं और ये व्यक्ति संगठित टाइप के होते हैं। ये लोगों में संगठितता की भावना को उजागर करते हैं। अगर हम इसके विपरीत देखें तो ये लोग जो होते हैं आराम पसंद होते हैं, यानी मैक्सिमम आराम ही करना पसंद करते हैं और इनमें लापरवाह बहुत होते हैं, हर कार्य के लिए लापरवाह होते हैं। तो ये कर्तव्यनिष्ठ वाले व्यक्ति होते हैं, होते कुशल हैं, संगठित करते हैं, लेकिन इनमें जो है आराम काफ़ी करना पसंद करते हैं और लापरवाही तो इनमें बनी रहती है, कूट कूट के भरी रहती है। इसलिए इस प्रकार की जो दूसरा है इसमें बिहेवियर काफ़ी विचित्र है। और देखा जाए तो इनमें सबसे महत्वपूर्ण अगर पॉइंटों की बात करें तो ये अनुशासन में रहते हैं। ये जो व्यक्ति होते हैं अनुशासन में होते हैं, कर्तव्य परायण होते हैं, यानी कर्तव्य से कभी पीछे नहीं हटते। बेशक ही आराम करना पसंद है, लापरवाह होते हैं, लेकिन ये कर्तव्य परायण होते हैं और कर, कार्य सिद्धि का प्रयास करते हैं, यानी जो भी कार्य वो करना चाहते हैं उस कार्य को जो है भली भांति पूरा करने पर विश्वास रखते हैं। तो ये जो है कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति, यानी हमारी जो व्यक्तित्व के पांच सिद्धांत है उनमें से ये दूसरा सिद्धांत है कर्तव्यनिष्ठा।
और ये व्यक्ति कार्य सिद्ध का हमेशा प्रयास करते रहते हैं और सहज के बजाय योजनाबद्ध व्यवहार की प्रवृत्तियाँ इनमें होती है। ये इनकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है कि ये लोग जो होते हैं योजनाबद्ध, यानी कोई भी कार्य को प्लानिंग से करते हैं। तो इस प्रकार के व्यक्ति काफ़ी कुशल और काफ़ी आगे बढ़ भी जाते हैं, क्योंकि सहज के बजाय ये योजनाबद्ध व्यवहार करने में विश्वास रखते हैं और यही महत्वपूर्ण विशेषता कर्तव्य निष्ठा की है। चलिए देखते हैं जो व्यक्तित्व के अंतर्गत पांचवें में से तीसरा सिद्धांत का क्या यहाँ पर महत्व है। चलिए देखते हैं तीसरा सिद्धांत। तीसरा सिद्धांत जो आ गया आपके समक्ष ये है बहिर्मुखता। देखिए बहिर्मुखता नाम से ही आपको समझ में आता है कि ये कई करेक्टरिस्टिक्स के होते हैं, कई इनके करेक्टर इनके अंदर होती है, यानी ये बहिर्मुखता होते हैं। बहिर्मुखता देखा जाए तो इनके अंदर जो गुण होते हैं वो मिलनसार होते हैं। ये व्यक्ति किसी भी व्यक्ति से बात करेगा ना तो बहुत जल्दी जो है उसमें घुल मिल जाएगा और उसमें उत्साही होते हैं, यानी हर कार्य करने के लिए उत्साह उनमें भरा पड़ा रहता है। लेकिन थोड़ी सी बात इनमें ये होती है कि ये शर्मीला होते हैं, यानी इनकी जो है बिहेवियर थोड़ी शर्मीली हो जाती है और ये गुमसुम रहना पसंद करते हैं, हमेशा एकांत पसंद करते हैं। इस तरह के जो व्यक्तित्व है काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बनाता है इनको, क्योंकि नाम से ही आपको समझ में आ, आ रहा होगा वही मूर्खता, यानी है इनमें अच्छा है पर कहीं ना कहीं जो है इसमें मूर्खता देखने को मिलती है। ये बेशकली व्यक्ति मिलनसार होंगे, उत्साही होंगे, बट इनमें जो है शर्मीला और गुमसुम होने की कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत पाई जाती है, क्योंकि ये सिद्धांत तीसरा है और काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो इनमें जो है एक्साइटमेंट की काफ़ी ट्रेड रहती है, यानी ऊर्जा इनमें काफ़ी रहेगी और सकारात्मक भावना हमेशा रहेगी, हमेशा पॉजिटिव ये सोचने वालों में से आते हैं। इसमें सहायता, सहमता और दूसरे के साथ उत्तेजना की तलाश करने की प्रवृत्ति रहती है, यानी दूसरे के साथ यही बिहेवियर वो करते हैं कि ये उनके साथ उत्साहपूर्वक जो है बिहेवियर करे। तो देखा जाए तो इस प्रकार के व्यक्ति हमारे समाज में आए हैं और यहाँ पर जो जो है व्यक्तित्व के पाँच सिद्धांतों में से जो तीसरा सिद्धांत ये थी, ये काफ़ी महत्व रखता है अपने स्थान पे। चलिए देखते हैं इसका चौथा सिद्धांत हमें किस बात की तरफ जो इशारा करता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है सहमता। सहमता काफ़ी महत्वपूर्ण है और चौथी जो है ये व्यक्तित्व है। देखा जाए तो व्यक्तित्व के पाँच जो है बिग सिद्धांत और लक्षण के अंतर्गत ये हमारा चौथा सिद्धांत है, सहमता, सहमति, सहमता। तो बात यहाँ पर आप शब्दों के हेर फेर को समझ सकती हो कि ऐसे व्यक्तियों में मित्रतापूर्ण व्यवहार होती है और ये काफ़ी संवेदनशील होते हैं, कोई चीज़ के लिए बहुत जल्दी जो है निराश हो जाते हैं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ये मैत्रीपूर्ण व्यवहार करते हैं, संवेदनशील होते हैं, लेकिन देखा जाए तो इनमें प्रतिस्पर्धी और मुखर काफ़ी देखने को मिल जाता है। ये प्रतिस्पर्धा बहुत अधिक करते हैं। इनमें मैत्रीपूर्ण व्यवहार जरूर होएगा, संवेदनशील रहेंगे हर कार्य के लिए। तो ये सहमता के अंतर्गत व्यक्तित्व आती है। और देखा जाए तो दूसरे के प्रति शंकालु रहते हैं हमेशा, यानी दूसरे को हमेशा शक के नज़रियों से देखते ही रहते हैं। और देखा जाए तो विरोधी होने के बजाय ये दयालु हो उठते हैं। कोई दुश्मन इनके सामने भी आ जाता है तो उन विरोधियों के प्रति इनका जो व्यवहार होता है दयालुपन का रहता है। तो ये सहमता काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व के व्यक्ति होते हैं। और देखा जाए तो इनके अंदर सहयोगी रहने की प्रवृत्ति होती है। ये सबके साथ लेके चलने की कोशिश करते हैं और उनका विकास भी करने की कोशिश करते हैं। ये नहीं कि सिर्फ अपनी मतलब रखते हैं, दूसरे को जो है सहयोग देना, उनके प्रति दयालु की भावना रखना, दूसरे के प्रति शंकालु तो रहेंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर जो है चौथा यहाँ पर व्यक्तित्व के कर देखा गया है सहमता। अब चलिए देखते हैं अंतिम जो है व्यक्तित्व के पांच सिद्धांत में से क्या है। हमारे समक्ष अंतिम आ गया है, अंतिम है मनोविक्षुब्धता। देखिए मनोविक्षुब्धता काफ़ी एक अलग थ्योरी है क्योंकि ये मानसिकता से जुड़ी है। मनोविक्षुब्धता, मनोविक्षुब्धता आप इसको बोलने में प्रॉब्लम रहेगा लेकिन आप बहुत आसानी से यहाँ समझ सकते हो। मनोविक्षुब्धता कहते इन इसके अंतर्गत जो व्यक्तित्व आते हैं वो काफ़ी संवेदनशील होते हैं और ये बेचैन रहते हैं हर समय, यानी काफ़ी संवेदनशील रहेंगे और काफ़ी बेचैन रहेंगे। और देखा जाए इसके विपरीत वो निश्चित और आश्वस्त होते हैं हर समय। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व यहाँ पर आता है। देखा जाए तो इस तरह के व्यक्ति जो होते हैं काफ़ी जल्दी क्रोध हो जाते हैं और हमेशा चिंता में लगे रहते हैं। ये काफ़ी क्रोधित होते हैं और हमेशा चिंता के ग्रस्त में ही लगे रहते हैं। देखा जाए तो इनमें काफ़ी अवसाद या अति संवेदनशीलता जैसी अप्रिय भावनाओं को आसानी से अनुभव करने की प्रवृत्ति होती है। यानी इस तरह के लोग जो होते हैं, कोई भी अवसाद हो या कोई भी अति संवेदनशील बातें हो या अप्रिय घटनाएँ हो, उनको वो काफ़ी जल्दी अनुभव कर लेते हैं। यानी देखा जाए तो ये काफ़ी जो है मनोवृत्ति से कमज़ोर व्यक्ति होते हैं। कहते हैं मनोविक्षुब्धता का मतलब यही बनता है कि जो व्यक्ति काफ़ी जो रहते हैं अशक्त रहते हैं, चिंता में रहते हैं, इनमें हर तरह की बुराइयां पाई जाती है और ये समाज में हमेशा जो है अपने आप को अलग रखने की कोशिश करते हैं। इनके अंदर अप्रिय भावनाएं हमेशा मन में जन्म लेता रहता है। क्या वहाँ पर कहीं कुछ हो गया हो, कैसा हुआ, ये बातें उनके मन में चलती रहती है। तो ये देखा जाए व्यक्तित्व के पांचवा सिद्धांत काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और ये काफ़ी ज़रूरी है। कहते हैं हर एग्ज़ाम में आपको इस बात का जो है ध्यान रखना है और ये क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्व है।
और महत्वपूर्ण है। अगर आप इतना भी पॉइंट अच्छे से याद कर लेते हो तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रखता है और काफ़ी ज़रूरी भी है। अगर आपको समझ में आया, अच्छा लगा और चाहते हो कि और भी आपको जो है वीडियो इसी प्रकार प्राप्त होता रहे तो जरना सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब कीजिएगा तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। अगर आपको इसको विस्तार से देखना है तो इसके आगे मैंने प्रावधान किया है, तो ये विस्तार से तभी आप देख पाओगे, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करोगे। लेकिन सेव करने से भी महत्वपूर्ण बात ये रहता है कि आपको इस वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि हर बच्चे तक ये वीडियो पहुंचेगा तभी जो हम आगे बढ़ पाएंगे। कहते हैं अपनी भलाई सभी सोचते हैं, जो दूसरे की भलाई करते हैं वही सच्चा इंसान कहलाता है। क्योंकि इंसान की वृत्ति है कि हम जो है शेयरिंग करें, क्योंकि शेयरिंग ही दूसरे बच्चों का केयरिंग है। हम हर बच्चों को यही बात सिखाते हैं, बच्चे शेयर इज़ केयर. तो ये बात आपके मन से जाना नहीं चाहिए, शेयर ज़रूर करें, यही महत्वपूर्ण बात है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, क्योंकि दोस्तों सफ़र यही ख़त्म नहीं होता है Tripan study centre का। यहाँ पर छेवीं से लेके एम ए तक के बच्चों के लिए यहाँ सफ़र तय की गई है। तो सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।